आपको सलाम मेरा, सबको राम राम। आपको सलाम मेरा, सबको राम राम। रे अब तो बोले आदमी का आदमी है नाम। रे अब तो बोले आदमी का आदमी है नाम। सभी दर्शकों का मैं कौसर भुट्टो अपने दादाजी कवि मोहम्मद सद्दीक साहब की इन पंक्तियों से आज के इस जन सरोकार मंच द्वारा आयोजित कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके सामने अपनी कुछ रचनाएँ लेकर प्रस्तुत हुई हूँ। तो बहुत शुक्रिया, अंत तक मेरे साथ आप सब जुड़िएगा। सीधे जोड़ती हूँ आपको अपनी रचनाओं से। सबसे पहली कविता है मेरी सागर। एक सागर जिसे हम इन अपनी इन आँखों से देखते हैं और दूसरा सागर है मन का सागर, जिसे देखने के लिए मन की आँखों की ही आवश्यकता होती है। तो उन दोनों सागर का तुलनात्मक रचना जो मैंने लिखी है वो आपके समक्ष प्रस्तुत करती हूँ। बाहर सागर, भीतर सागर, बाहर सागर, भीतर सागर, दोनों शोर मचाते हैं। बाहर सागर, भीतर सागर, दोनों शोर मचाते हैं। उस सागर का शोर सुहाना, भीतर के शोर डराते हैं। बाहर सागर, भीतर सागर, उस सागर के खारेपन में डूबा जो उबरा ही नहीं। उस सागर के खारेपन में डूबा जो उबरा ही नहीं। मन के सागर में जो डूबे, खुद को समझने में जो डूबे, भव सागर पार लगाते हैं। उस सागर का शोर सुहाना, भीतर के शोर डराते हैं। बाहर सागर, भीतर सागर।
अब देखिएगा कि उस सागर से भी लहरें उठती हैं और मन के सागर में भी लहरें उठती है। तो देखिएगा दोनों की कैसे तुलना की गई है कि उस सागर में उठती लहरें फिर सागर मिल जाती है। उस सागर में उठती लहरें फिर सागर मिल जाती है। मन सागर में उमड़ी लहरें, मन सागर में उमड़ी लहरें आँखों से बह जाती है। उस सागर का शोर सुहाना, भीतर के शोर डराते हैं। बाहर सागर, भीतर सागर, दोनों शोर मचाते हैं। उस सागर का शोर सुहाना, भीतर के शोर डराते हैं। बाहर सागर, भीतर सागर। अब जोड़ती हूँ आपको अपनी अगली कविता से। ये कविता मैंने अपनी छोटी बहन के लिए लिखी थी जब उसने जज जो राजस्थान जुडिशियल सर्विसेज एग्ज़ाम है उसकी परीक्षा पास की थी, तो उसके लिए एक छोटी सी कविता लिखी थी। उसके पूरे संघर्ष की कहानी कहती है ये कविता, सुनिएगा। सपना जो देखा तूने साकार किया, सपना जो देखा तूने साकार किया, मुश्किलें जो आई पलटवार किया। दूभर राहों पर तू अकेली चली, तू हर हाल डट कर चली, तू लीक से हट कर चली। असफलता को स्वीकार किया, कमी रही जो सुधार किया। तू गिरते पड़ते संभल कर चली, तू हर हाल डट कर चली, तू लीक से हट कर चली। संघर्षों का मैदान न छोड़ा, काबिलियत से मुँह न मोड़ा। संघर्षों का मैदान न छोड़ा, काबिलियत से मुँह न मोड़ा। पीठ पर लाद हौसला, तू बढ़ती चली, तू हर हाल डट कर चली, तू लीक से हट कर चली।
इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास, अर्जुन सा लक्ष्य बहुत खास। इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास, अर्जुन सा लक्ष्य बहुत खास। तू निरंतर बढ़ती चली, तू हर हाल डट कर चली, तू लीक से हट कर चली। राहें ये तेरी आसान न थी, पापा के चेहरे पर ये मुस्कान न थी। राहें ये तेरी आसान न थी, पापा के चेहरे पर ये मुस्कान न थी। मम्मी की खुशी तू बढ़ाती चली, तू हर हाल डट कर चली, तू लीक से हट कर चली। परिवार का बढ़ाया मान, पीढ़ियाँ करेगी बरसों गुणगान। परिवार का बढ़ाया मान, पीढ़ियाँ करेगी बरसों गुणगान। असफलता की आंधियों से तू लड़ती चली, तू हर हाल डट कर चली, तू लीक से हट कर चली। देखेगा जमाना तेरी उड़ान, उड़ने के लिए है सारा आसमान। देखेगा जमाना तेरी उड़ान, उड़ने के लिए है सारा आसमान। तू भय से लड़ना सीखती चली, तू हर हाल डट कर चली, तू लीक से हट कर चली। खत्म हुआ सब्र का इम्तिहान, बनाया तूने एक खास मुकाम। खत्म हुआ सब्र का इम्तिहान, बनाया तूने एक खास मुकाम। कदमों के निशान तू छोड़ती चली, तू हर हाल डट कर चली, तू लीक से हट कर चली। आप सभी का सुनने के लिए बहुत शुक्रिया। और एक और कविता जो मैंने अपनी छोटी बहन के लिए लिखी थी, पर मैं इस कविता को आप सभी को समर्पित करना चाहती हूँ कि कभी-कभी हमें काफ़ी प्रयास करने के बाद भी मन चाहे परिणाम नहीं मिलते हैं। तो बस सार यही है कि अ, सभी चिंताओं को दरकिनार करके फिर से उसी तैयारी में लग जाएं। तो उसके लिए बशीर बद्र जी के एक शेर से प्रेरित अपनी एक रचना आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ। ना उदास हो ना मलाल कर, ना उदास हो ना मलाल कर, किसी बात का ना ख्याल कर। रख हिम्मत और हौसला, ना खुद को यूं बेहाल कर। ना उदास हो ना मलाल कर, किसी बात का ना ख्याल कर, रख हिम्मत और हौसला, ना खुद को यूं बेहाल कर। आईने का शख्स कह रहा है तुझसे, आईने का शख्स कह रहा है तुझसे, बेवजह परवाज़ों पर ना यूं सवाल कर, बेवजह परवाज़ों पर ना यूं सवाल कर। कुछ मन की कर ले जो मन करे, कुछ मन की कर ले जो मन करे, इस मनचले मन का भी कुछ ख्याल कर। कुछ मन की कर जो मन करे, इस मनचले मन का भी कुछ ख्याल कर।
तूफानों से प्यार कर, तूफानों से प्यार कर, लेकर लहरों से स्वर, ज़िंदगी के संगीत में अपनी एक ताल कर, ज़िंदगी के संगीत में अपनी एक ताल कर। डर के उस पार है तेरी मंजिलें, डर के उस पार है तेरी मंजिलें, डर को डराने को साहस की एक ढाल कर, डर को डराने को साहस की एक ढाल कर। हारना और जीतना है मंजर आखिरी, हारना और जीतना है मंजर आखिरी, कुछ करने की ठान कर तू बस कमाल कर, कुछ करने की ठान कर तू बस कमाल कर। ना उदास हो ना मलाल कर, किसी बात का ना ख्याल कर, रख हिम्मत और हौसला ना खुद को यूँ बेहाल कर। तो अब जोड़ती हूँ मैं आपको अपनी अगली कविता से। ये बिल्कुल अ, अभी जो मैं आपको कविताएँ सुना रही थी उनसे बिल्कुल हटकर है। अ, माँ-बाप अपने बच्चों को बहुत इच्छाओं से, बहुत अपेक्षाओं से पालते हैं। और फिर अ, अंत में माँ और बाप दो अकेले बच जाते हैं, बच्चों की भी मजबूरियाँ होती है, शादी, अपनी पढ़ाई, नौकरी की वजह से उन्हें अपने माता-पिता का घर छोड़ना ही पड़ता है। तो उस अ, समय में माता-पिता अपने बच्चों को किस तरह से याद करते हैं, खासकर माएँ किस तरह से याद करती है। तो ये कविता मैंने अपनी माँ और सासू माँ को समर्पित की थी और आज मैं उन सभी माँओं को समर्पित करती हूँ जिनके बच्चे अ, उनसे दूर हैं, अपनी शादी, नौकरी और पढ़ाई की वजह से। सुनिएगा। उफ़! यह अलार्म इतनी जल्दी क्यों बज जाता है? जब शुरू-शुरू में ज़िम्मेदारियाँ काफ़ी होती है, बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, अपने पतिदेव का ऑफ़िस होता है, तो उन्हीं सभी ज़िम्मेदारियों में एक औरत का पूरा दिन कैसे निकल जाता है, पता नहीं चलता। तो ये पहले उसके बारे में है कि उफ़! यह अलार्म इतनी जल्दी क्यों बज जाता है? रात आँखों में समाती नहीं कि सवेरा हो जाता है। आँख खुलने के साथ ही उठता रोज़ तूफ़ान है। आँख खुलने के साथ ही उठता रोज़ तूफ़ान है। भागम भाग की बात ही छोड़ो, मचता रोज़ कोहराम है। भागम भाग की बात ही छोड़ो, मचता रोज़ कोहराम है। कोई पूछे टिफ़िन तो कोई पूछे कपड़े, कोई पूछे टिफ़िन तो कोई पूछे कपड़े, स्कूल को देरी ना हो जाए, बस यही चिंता जकड़े। बच्चों को रवाना कर पतिदेव की तैयारी में लग जाऊँ। बच्चों को रवाना कर पतिदेव की तैयारी में लग जाऊँ। ऐसे भाग कहाँ जो दो घूंट चाय के भी पी पाऊँ। ये मेरी मम्मी अक्सर कहा करती थी जब हम स्कूल जाते थे तो मम्मी बोलती थी कि मुझे तो बिल्कुल फुर्सत ही नहीं मिलती कि मैं बैठ के आराम से दो घूंट चाय को भी पी चाय के भी पी लूँ।
और ये चाय संग अखबार में ऐसे डूबे, है संसार इन्हीं के भरोसे। अपने पतिदेव के बारे में कह रही हैं कि और ये चाय संग अखबार में ऐसे डूबे कि है संसार इनके भरोसे। उठते ही रेल बनूं मैं, मुझको कौन यूँ चाय परोसे। <laughs> उठते ही रेल बनूं मैं, मुझको कौन यूँ चाय परोसे। ये भी बच्चों से कम थोड़े ही हैं, इनको भी तो कपड़े, जूते, ऑफिस बैग थमाना पड़ता है और कभी-कभी तो रूमाल और चाबी लेना भी याद दिलाना पड़ता है। सबको भेजकर कुछ देर अब खुद को ब्रेक लगाऊँ, सबको भेज कुछ देर अब खुद को ब्रेक लगाऊँ, घर पड़ा है उल्टा-पुल्टा, बिना समेटे कहाँ चैन पाऊँ। पता है जब ऑ- ब- ऑफिस चले गए पतिदेव, बच्चे स्कूल चले गए, उसके बाद घर पूरा अस्त-व्यस्त हो जाता है, तो उसे सँभाले बिना भी चैन कहाँ आता है। तो सबको भेज कुछ देर अब खुद को ब्रेक लगाऊँ, घर पड़ा है उल्टा-पुल्टा, बिना समेटे कहाँ चैन पाऊँ। उसके बाद करनी है लंच और डिनर की तैयारी, फिर बच्चों को पढ़ाना भी तो है एक ज़िम्मेदारी। ज़िम्मेदारी ये दिल से निभाती हूँ, पर अपने लिए समय ना निकाल पाती हूँ। इसी तरह न जाने कब इतने साल बीत गए, फुर्सत न मिल पाने के वो दिन अब रीत गए। अब बच्चे बड़े हो चुके हैं, हस्बैंड रिटायर हो चुके हैं, बच्चे अपने-अपने शादियों में, अपने परिवारों में, नौकरी में, पढ़ाई में व्यस्त हैं। तो इसी तरह न जाने कब इतने साल बीत गए, फुर्सत न मिल पाने के ये दिन अब रीत गए। अब तो फुर्सत ही फुर्सत है, कभी-कभी ये भी चाय बना लेते हैं। अब पतिदेव चूँकि सेवानिवृत्त हो चुके हैं, तो कभी-कभी चाय वो भी बना देते हैं। तो अब तो फुर्सत ही फुर्सत है, कभी-कभी ये भी चाय बना लेते हैं। कभी झगड़ते, कभी मुस्कुराते, हम दोनों अब कुछ पल साथ बिता लेते हैं। साथ है जीवन साथी का, यही साथ निभाएगा। साथ है जीवन साथी का, यही साथ निभाएगा। अपनी दुनिया बसाने को हर परिंदा उड़ जाएगा। सीपी का मोती सीपी में कब तक रह पाएगा। अपने बच्चों के लिए कह रही है कि मैं कब तक अपने बच्चों को अपने अपने पास रखूँ मैं, बच्चों को तो आखिर जाना ही है दूर। तो सीपी का मोती सीपी में कब तक रह पाएगा, सीपी से निकलकर ही तो कहीं और जगमगाएगा। मेरा घर जो मेरे बच्चों से गुलजार था, अब थोड़ा वीरान है। मेरा घर जो मेरे बच्चों से गुलजार था, अब थोड़ा वीरान है। कहने सुनने को घर में बस दो ही इंसान हैं। भले नींद ना होती हो पूरी, ना एक पल को आराम था। भले नींद ना होती हो पूरी, ना एक पल को आराम था। पर सच कहूँ पर सच कहूँ इस सुकून से अच्छा वो पहले वाला कोहराम था। पर सच कहूँ इस सुकून से अच्छा वो पहले वाला कोहराम था।
अब जोड़ती हूँ आपको अपनी अ, अगली कविता से। <coughs> माफ़ कीजिएगा। ये इस कविता का शीर्षक है, नई सुबह। चलो फिर से शुरुआत करते हैं। चलो फिर से शुरुआत करते हैं। ज़िंदगी का वो पन्ना फिर से भरते हैं। चलो फिर से शुरुआत करते हैं। क्या हुआ जो मन का ना हो पाया? तो क्या जो मिला मन को ना भाया? हर हाल में शुक्र खुदा का करते हैं। चलो फिर से शुरुआत करते हैं। चलो फिर से शुरुआत करते हैं। माफ़ कीजिएगा। नए दिन का जो मिला उपहार है, उस रब की नेमत है, उपकार है। इसे बेहिसाब नहीं, बाहिसाब खर्च करते हैं। चलो फिर से शुरुआत करते हैं। आशाओं को पंखों में भरे, आशाओं को पंखों में भरे।
देखो पंछी घर से निकल पड़े। लेकर क्या लौटेगा, ये ना सोचा करते हैं। चलो फिर से शुरुआत करते हैं, चलो फिर से शुरुआत करते हैं। गर रह गए कुछ काम अधूरे, ख्वाब जो देखे न हुए पूरे। सुबह फिर होगी जब अंधेरों में उजाले घुला करते हैं। चलो फिर से शुरुआत करते हैं, चलो फिर से शुरुआत करते हैं। ज़िंदगी का वो पन्ना फिर से भरते हैं, ज़िंदगी का वो पन्ना फिर से भरते हैं। चलो फिर से शुरुआत करते हैं, चलो फिर से शुरुआत करते हैं। आप सभी का आज के इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत आभार और मेरी सभी कविताएँ सुनने के लिए आप सबका बहुत आभार। और जन सरोकार मंच और देवेंद्र जी का भी आज के कार्यक्रम को आज के कार्यक्रम के लिए बहुत आभार। तो मिलती हूँ आपसे फिर किसी दिन मीटिंग में, ऑनलाइन मीटिंग के ज़रिए। बहुत शुक्रिया।